Amazon Prime पर एक सीरीज रिलीज हुई है Adhura नाम से, और जब मैंने इसका ट्रेलर देखा तभी मैंने डिसाइड कर लिया था कि ये शो तो देखना है भाई। आज भी शायद बहुत से लोगों को इस शो के बारे में पता नहीं होगा, क्योंकि एक तो ये ओटीटी पर आया है, दूसरा ये एक वेब सीरीज है और तीसरा इसमें कोई नामचीन एक्टर्स नहीं है। लेकिन भाई साहब, एक्टर्स फेमस हो तो ही मूवीज चलेगी, ऐसा जमाना तो गया। आजकल कंटेंट पर ज्यादा फोकस किया जा रहा है, स्टोरी कितनी यूनिक है एंड ग्रिपिंग है उस पर फोकस किया जा रहा है, और वही ग्रिपिंग एंड एंगेजिंग स्टोरी है Adhura की। लेकिन यूनिक है कि नहीं, आगे बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। Adhura Web Series जिसके है सात एपिसोड्स और हर एपिसोड ऑलमोस्ट चालीस मिनट का है, लास्ट वाले को छोड़कर वो एक घंटे का है। तो टोटल पकड़ के चलो तो पूरी सीरीज बिंज वॉच करने में आपको लगेंगे ऑलमोस्ट पांच सवा पांच घंटे। Adhura एक supernatural horror thriller show है और सुपरनैचुरल है तो इसमें भूत प्रेत आत्मा दैविक या भूतिया शक्ति का जिक्र जरूर होगा। तो इस शो को देखने के लिए लॉजिक लगाने की जरूरत नहीं है, कोई सेंस नहीं बनता। It's a fictional story. और इस सीरीज में एक डायलॉग भी है कि something in this world can not be explained, जो इस सीरीज का पूरा सार है। सो चिल रहने का और सीरीज को एंजॉय करने का, क्योंकि क्या है ना कि ऐसे प्लॉट्स पर आज तक कितनी ही movies and series and even TV serials बन चुके होंगे। पास्ट में कोई अच्छा था, उसके साथ बुरा हुआ, और जिसने उसके साथ बुरा किया वो उन सबको दस बारह पंद्रह साल के बाद आत्मा के रूप में वापस आकर एक एक करके खत्म कर रहा है, क्योंकि वो चाहता है रिवेंज। तो स्टोरी वाइज आपको नया और यूनिक नहीं मिलेगा। स्टिल ऐसे स्टोरीज को प्रेजेंट करने का स्टाइल अगर अलग और यूनिक है तो बात बन सकती है। स्टोरी में है एक बोर्डिंग स्कूल जिसमें है एक बच्चा, छोटा सा है, मन का सच्चा, राइम हो गया। और क्या एक्टिंग की है यार उस बच्चे ने भाई साहब, ये बड़ा होके जरूर नाम रोशन करने वाला है। अब उस स्कूल में एक पुराने बैच का रीयूनियन होने वाला है और जब उस रीयूनियन वाले ओल्ड बॉयज को ये बच्चा देखता है तो वहां से शुरू हो जाते हैं अजीब अजीब किस्से। तो स्टोरी में ट्विस्ट पे ट्विस्ट आते रहते हैं और एक के बाद एक रीयूनियन वाले ओल्ड बॉयज अजीब अजीब तरीके से मारे जाते हैं। क्यों, कैसे और उस छोटे से बच्चे में किसी दूसरे की आत्मा क्यों है, ये तो आप सीरीज में ही देख लेना। लेकिन जिस तरीके से इसके स्टोरी को एग्जीक्यूट किया गया है वो भी टाइट स्क्रीन प्ले के साथ, उसकी वजह से आप इस स्टोरी के साथ और इसमें दिखाए गए सारे कैरेक्टर्स के साथ अपने आप जुड़ते चले जाते हो। और वो आसान इसलिए भी हो जाता है क्योंकि इस सीरीज में काफी सारे ऐसे चेहरे हैं जो नए हैं या जिनको हमने बहुत कम बार स्क्रीन पर देखा होगा, तो हम उन्हें एक्टर्स के तौर पर नहीं, कैरेक्टर के तौर पर ही देखते हैं, इसलिए कनेक्शन जल्दी बन पाता है। पूरे सीरीज में एक भी गाना नहीं है, thank God, जिसकी जरूरत वैसे भी नहीं थी। और इस सीरीज में दो बड़े सोशल मुद्दों को छेड़ा गया है जिनके बारे में बताऊंगा तो शायद स्पॉइलर हो जाएगा, सो सीरीज में देख लेना। पर इसमें एक खामी है कि।
के दूसरे तीसरे एपिसोड से ही आपको पता चल जाता है कि स्टोरी हमें क्या दिखाना चाहती है, और पांचवें एपिसोड में आप आराम से प्रेडिक्ट कर सकते हो कि आगे क्या होगा। हालांकि सातवां एपिसोड यानी लास्ट एपिसोड जब खत्म होता है तो उसके बाद भी स्टोरी कंटिन्यू होती है to set up the second part of Adhura. So ये जो अधूरा है वो और भी अधूरा हो गया है। तो हाँ, इसका सेकंड सीजन भी आएगा। साथ ही इस सीरीज के एक्टर्स ने डिसेंट काम किया है। आई I mean mean, जितना काम उन्हें दिया गया है उनकी एक्टिंग देखकर आप सेटिस्फाइड जरूर हो जाओगे। बाकी story wise there is nothing new about it, but still ये आपको एंगेज करके जरूर रखेगी। सो, मेरी तरफ से इस सीरीज को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स। मेरे रैंडम Yogi चैनल पर नया व्लॉग आ चुका है, चेकआउट जरूर कर लेना और सब्सक्राइब भी। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।